बास्षा नाम है प्रभीन कनकोन की राजदानी चावडी से तक्रिबान तीन किलोमेटरा धूर बसावा गाउं हस्तिनापूर नहीं देड़ेपूर से आयो में शक्स और प्रारंबिक जोडी मैदान में आ चुकी है अमर और उद्दव आई है प्रारंबिक जोडी ओंपायर का इशारा आता हुआ और पेली वार लेकर आई है कृष्णानन आई है पेली वार लेकर ओमेटरेड बॉक्स एंड से गेनवाजी का भार उनके कंदु पर डाला है कि इस बीच तोड़ा सा समय लेने के कोशिश अलाकि होती हुई और इस बीच और इस बार काफी और यहां थोड़ी सी गलती होती हुई और बल्ले का बहारी किनारा लगा जरूर गया था और इस बीच बल्लेबास के बल्ले से निकलता हुआ रामदे बाबा पतांजली दंतकांती चोगा मसुड़ों में जानतो दातों की शान यहां दिखती हुई और इस चोगे की साहता से यहां शुरूरात होती हुई अलाकि समय उनके पास यहां चल जरूर रहा है इस बीच अगली गेन शाट आफ लेंड गेन जरूर थी खिलाड़ी वहां मवजूद और जब तक फिल्ड करे त्रू करे एक रन लेने का मौका और इस एक रन के साथ स्कूर बढ़ता हुआ पांच रन बने हैं अच्छी गेन हलाकि जरूर थी लेकिन फिलाल भागी यहां साथ देता हुआ इस बीच अगली गेन इस बार अमर के लिए और इस बीच श्ट्रेटरा खेला जरूर गया है सचीन वहां की लाड़ी मौजूद जब तक फिल्ड करे त्रू करे एक रन लेने का मौका और इस एक रन के साथ स्कूर बढ़ता हुआ छे रन बनी है अच्छी गेनबाजी होती हुई पहली ओर जिस तरीके से उनके कंदों पर डाली जरूर गई है और कंदे यहां मजबूत दीक जरूर रहे है आड़े बल्ले से खेला रिपले के तवर पर शोट खेला जरूर गया था लेकिन सिर्फ एक रन के लिए और प्रारंबिक जोड़ अलाकि निच्छी तरुप से मैदान में उत्री जरूर गई है भारत के अगर बात की जाए रोई शर्मा और केल राउल के स्थान पर उनके बेजा जरूर गया था लेकिन उस तरीके से दमकम यहां दिखता नहीं और अकिरकार साचीन और इसके साथ साथ साचीन महा किलाड़ अमर के रूक में हवा की दिशा दिखने की कोशिश आला की की जरूर गई है विनेश ने लेकिन अच्छी गेनबाजी यहां होती हुई बल्ले का फेस कुल कर खेलने की कोशिश पुरी तरह से चुकी और इस तरीके से एक ओवर समाप्त होने के बाद सात रन बने है एक खिलाड़ी आउट होने के बाद जिस तरीके से चुरुवात यहां चाये दिवो चुरुवात यहां मिले नहीं हाला कि निच्छी तरुप से जिस तरीके से अमर लेकर आए है सचिन एक ओवर समाप्त होने के बाद सात रन बने है एक खिलाड़ी आउट होने के बाद प्रारंबिक बलिबाद के रुप में मौईधान में उत्रे थी अमर आउट होकर वापस पहलो ने जाज जरूश चुके है और सचिन दूसरी वाल लेकर आए है और सचिन को यहां तिंडूर कर बनने के अवश्चक किता और इस बीच रीवर्ट सिप खेलने की कोशिश उद्दाव द्वारा लेकिन फिलाल गेन और बल्ले में संबर्क नहीं अपने आपको एक अलग तरीक से खेलने की कोशिश हम आपके जिगाब बिनेश सचिन की अगली गेन बिनेश के लिए और इस बीच पुल्टा जोती भी गेन कोई मौका नहीं गेन मौड़ी लाइन के बाहर जाती हुई चार रन के लिए झाण कि दूसरी वार्फ प्रगति पड़ चलते होई कि सचीन के अगली गेन बिनेच के लिए और इस बीज बहुत अच्छी गेन और जिस तरीके से इस अच्छी तरह से गेन दे अलाकि सचीन बीचो बीच डाल जरूर रहे हैं और हम पहले इस रोताओं को जिक्र कर जरूर चुके है सचीन को यहां तेंडूल कर बनने के अवश्चा केता और इस बीच अगली गेन और इस बार उनके पाले में डाली हुई गेन और गेन बॉर्डरिलान के बाहर जाती हुई छे रंकेनी सचीन यहां तोड़े से महेंगे साभीत होती हुई और इस बार बल्ले का फेस कुल कर खेला जरूर गया है जमीन के सारे सिर्फ एक रंके लिए और और से एक रंके साथ स्कूर बढ़ता वह अट्रा रंबने हैं और जिस तरीकी से नती तुली गेन बाजी के लिए जाने जरूर जाती है साचीन लेकिन फिलारिस बीच अगली गेन खुद्धाव के लिए और खुद्धाव के बल्ले से निकलता और क्रिकेट को यहाँ फुटबल करने की कोचीच मुहिनी इस द्वारा और काम्याभी हम मिलती हुई लेकिन ये गल्ती आपके लिए थोड़ी सी अमरिश्पुरी बनता हुआ और इस दो रनों के साथ कोर बढ़ता हुआ 20 रन बने है और दूसरी और में निच्ची तरुप से देखा जाए तो 13 रन यहाँ बटोरी जरूप गई है क्यां थिरूप आपके डीसेए हुआ बिनेश बल्लिबाजी के लिए जाने जाते हैं अनुबा उनके फास बहुत बड़ा लंबा लेकिन फिलाल देखना पड़ेगा और यहां जल्दबादी में खेला हुआ शौट की लाड़ी मौजूत लेकिन सिर्फ दो रन तब तक निकाल जरूर चुकी है और इस दो रनों के साथ स्कूर बढ़तावा 22 रन वने है एक खिलाड़ी आउट होने के बाद संकीत पिर एक बार तयार अग्री गेंट विनेश के लिए और इस बार रिवर्ट सीप कोई मोगा नहीं के बोडरी लाइन के बाहर जाती हुई छे रन के लिए होगा है अजय करते हैं तूर करते है नहीं के लिए प्रूश्य कोई प्रूश्य कोई बाहर जाती है हम जाती है और निच्छी तुरुपते संकेत यहां थोड़ी सी परेच्छानी में दिख जरूर रहे हैं लेकिन इस बार रिवार्ट सीप केरने की कोचिश अला कि संकेत की अगर बात की जा कोवीड के चलते उनको प्रेक्टिस करने का मौका मिला नहीं लेकिन फिलाल अच्छी गिर्वाजी के लिए जाने जरूर जाती है और इस बीच गती में परिवर्तन प्रविन की इंटर्नेल मेमरी से गती की बात की जा तक्रिबन और गेन बॉर्डरी लान के बाहर जाती हुई चार रन के लिए अलाकि गती में परिवर्तन उन्होंने किया जरू गया था प्रविन की इंट्रने में में मरी से गती की बात किजा 70 किलोमेटर पति घंटे के रफ्तार चे चोड़ी जरूर गई थी लेकिन जिस तरीके से परिवर्तन का पाइदा उनको नहीं मिलता हुआ और इस चोके की साहता से स्कोर बढ़ता हुआ थर्टी एट रॉन मने है संकेत फिरिक बार तयार और शायद विनेश के लिए फिल्डिंग कहां हम लगाए यह निची तरुप से कप्तान के मनाव एकनिक दबाव यहां बढ़ता हुआ करांड के चारोद और खेलने की छमता रखने वाले खेलाड़ी और जहां खेलाड़ी को आगे लाया गया था उसी दिशा में गेन को खेला जरूर गया है और गेन बंडरी लाइन के बाहर जाती हुई चार रन के लिए और बलेबात के बल्लेट से निकलता हुआ राम्य कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि संकेत के उपर बहुत बड़ी जिम्यदारे डाली जरूर गई थी लेकिन उस जिम्यदारी के परसरुप देखा जाए तो निच्चीत रूप से थोड़ी से महंगे यहां साबित होते हुई पोटी टू रान बने हैं तीन ओवर समप दोने के बाद और चोथी वार लेकर आये हैं मोहिनिश और मोहिनिश ने गेन डाली जरूर लेकिन कोशिश भी हलाकी जरूर की लेकिन गेन बॉंडरी लाइन के बाहर जाती हुई चे रन के लिए और निच्छी तरफ से हर बल्ले बास के लिए थोड़ी सी दुविदा यहां होती हुई इस भी जगड़ी के इन उद्दव के लिए और ये शोट आपके लिए उतना महत्व ओ माई गॉड हलाकी निच्छी तरफ से आसान के चाला की जरूर थी मोहिनेच के लिए लेकिन फिलाल जिवदान यहां मिला जरूर और ये एक रन निच्छी तरफ से बनता हुआ और इस बीच बहुत अच्छी गेन और अच्छी फिल्डिंग यहां वती हुई ऐसे फिल्डिंग की उमीद की जा सकती है और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ पच्छास रन हो चुके है और इस बीच बहुत अच्छी गेन एक तरकी से वापसी यहां होती हुई गेनबाद मोहिनिश्ट वारा और पुरी तरफ से हाथ कुलने का मौका यहां दिया नहीं अच्छी गेनबाजी अलकि नियंतरन से गेनबाजी करते हुई और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़तावा 51 रन बने है और इस बीच जोरदार अपील और इसके साथ आउट बल्ले का बहारी किनारा लेती हुई गेन और महिन सिंग दोनिकेस्तान पर खड़े हुए खिलाडी ने कोई गलती नहीं की और इस तरीके से दूसरा विकेट गमाचिक और शपलता या मिलती हुई मोहिनिक्ष के लिए एक असान चा के चुनों ने छोड़ी जरूर गई थी उद्दव की लेकिन फिलाल उनके बावजूद अच्छी गेन बाजी यहां होती हुई और पुरी तरह से और तर इस तरीके से चार ओवर समाप दोने के बाद फिप्टी टू रन बने है चार ओवर समाप दोने के बाद अचलना तू बॉंबे अक तो के लाड़ी आउट होने के बाद अचलना प्लाइन लेकिन बले बाद और मांग जरूर कर रहे हैं लेकिन एक इशारा अंपायर दे जरूर चुके हैं गड़विन के लिए बाबो और दामो इस तूर्णामेंट के अंपायर जरूर है अनुबाव उनके पास बहुत बड़ा लंबा और जिस तरीके से अनुबाव यहां धिक्तावार गेन बॉंडरी लाइन के बाहर जाती हुए बनिबास का चार रन के लिए पूछे की पाता की अनुबाव लाइन के लिए अनुबाव लिए अनुबाव नुबाव लिए अनुबाव फिप्टी शिक्स रन बने है ओर इस बीच जोरदार शोट लॉंग आप बाउंडरी के बाहर जाती हुई छे रन के लिए काफी शांदार शोट और बलेबाद के बले से निकलता हुआ डावग और चवंद प्राचक का रुप का स्कूर कि और इस बीच बहुत अच्छी गेन नती गती में परिवर्तन किया और उन्सका पाइंदा यहां गोडविन को मिलता हुआ और इस बार कहीं निगाये कहीं निशाना लेकिन बीच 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 जाती हुई गेन एक रंद कल चके दूसरे रंद के लिए पालटने की कोशिच लेकिन बहुत अच्छी फेल्डिंग और इस एक रंद के साथ स्कूर बढ़ता हुआ सिक्ष्टी त्री रंवने हैं आम आपके जिगा सिल्वा ब्रदर्स ये बल्लेबाजी कर रहे हैं अलाकि निश्ची तरुप से जिस तरीके से हम अभी इस खुर्जी पर बैटे हैं और अलाकि निश्ची तरुप से एक सफलता यहां मिलती हुई गौडविन के लिए और तिसरी और इस तरीके से पहली इनिंग यहां समाप्त हो चुकी है 62 रन बनाए गई है और 63 रनों की अवश्चक के ता डर डेविस के लिए एक मुकाबला जीतने के लिए आप कई मज जाएंगे हम लौटेंगे एक चोटे से पनिब्रिक के बाद कर दो कॉंपिटर में यहां थोड़ी सी गलती वहती हुई माप कीगा 63 रनों की बनाए गए है 64 रनों की अवश्चक केता कि अवश्चक के अवश्चक के अवश्चक के अवश्चक टाओ बनातार है और इसके पहले जो मकाबला भाता उसको मैन अब दमेश से यहां लक्षमी कांथ को यहां मैन अब दमेश से नवाजा जाएगा और उन्होंने शायद काफी शांदार गेनवाजी और हैट्रिक उन्होंने की ज़रूर गई थी अपने केरियर में अलाकि लक्षमी कांथ की टैनिस बॉल क्रिकेट टूर्नामेट की हितियास के पन्नों में जागर अगर देखा जाए साथवी हैट्रिक उन्होंने इस मकाबले में की काफी शांदार अनुबाव उनके पास बहुत बड़ा लंबाद निची तरुप से देखा जाए तो गवरिश नाइक को यहां में अब्दमेट से नवाचा जाएगा और दोनों को मैं दर्कास करना चाहूंगा यहां कोमेटरी बॉक्स में आ जाएगा अला कि हम आपको ट्रॉपी से उबरूफ करवाएंगे और जिस तरीके से कौन सा भी खिलाड़ी क्यों नहों जिस तरीके से उन्होंने योगदान लिया और हरी पागी को मैं बुलाना चाहूंगा अला कि निची तरुप से उनके हाटों से यह मैंनुब्दम्यस से उनको नमाजा जाएगा लेकिन चलते ही इस मकाबले के और प्रानुबिक बलिबास के रुप में मैधान में उत्तर चिके हैं मोहिनिश और कार्थिक आई है प्रानुबिक जोड़ी मैधान में आई है और ये मुकाबला जीतने के लिए निची तरुप से बड़ी शॉट की अवशक किता जरूर है लेकिन क्रिकेटिक अंचिताओं का खेल है कभी खुशी कभी गम लेकिन फिलाल हम आपको चैरे पर मुस्कुराट लाने की कोशिश यहां जारी रहे गिया और अंपायर का इशारा आता हुआ पहली वाल लिकर आई है और अमार ने पहली गेन डाली जरूर खिलाडी मौजू जरूर है लेकिन हवा का जोका यहां उनके लिए बागी साथ देता हुआ और गेन मौटरिलान के बाहर जाती हुई छे रन के लिए और बले बात के बल्ले से निकलता हुआ डाबर चमनप्रा छक्का रुके ना तू जुके ना तू अंजुरूनी शक्ति है तेरी पाग के साथ स्कोर बढ़ता हुआ साथ रन बने है और इस बीच थोड़ी से पुल्टा सोती हुई गेन डाली जरूर गई थी लेकिन सही गैप यहां ढून नहीं पाई बल्ले बात लेकिन तब तक के लिए एक रन लेने का मौका हला की जरूर ता और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ आठ रन बनी है शिरूर अला की अच्ची है जरूर लेकिन मन्जिल तो काफी दूर नहीं है लेकिन बल्ले बात जिस तरीके से बल्ले बात के लिए जाने जाते है मौयनीश बड़ी शौट के लिए जानी जाती है और प्राविक बल्लेबाद की रुप में उनको मैधान में उतारा जरूर गया है दमखम उनके पाद जरूर है लेकिन बल्लेबाद थोड़ा सा समय लेने की कोशिश यहां करता हुआ और शायद उनका शूज में थोड़ी सी दिक्कत होती हुई और आखिरकार शूज उनके लिए थोड़ा सा अमरिश्परी बनता हुआ खलनाय गोता हुआ लेकिन फिलाल खेल थोड़ा सा रुका हुआ और सुरूताओं को मैं पहले जानकरी दे चुका हूँ अलाकि सुरूताओं के चैरे पर मुस्कुराट एक कलाकार के लिए और क्या चाहिए और हम सुरूताओं को पहले जानकरी दे चुके है जब-जब कोई भी कलब हमको इस कुर्ची पर बैठने के लिए मौका देता है और इस कुर्ची पर बैटने वाला बड़ा नहीं, बिठाने वाला बड़ा होता है, अलाकि एक कलाकार को और क्या चाहिए, और वही सोच और बंदा न डरता है गोलियों की बहचार से, ना तलवार की धार से, बंदा डरता है तो सिर्फ परवर्दिकार से, और निच्छी तरफ से कहना पड़ेगा, बल्ले बास के लिए तो, अलाकि मुश्किल होती हुई, और निच्छी तरफ से अगर उन्होंने एक मिनिट का अगर और जाया किया, तो निच्छी तरफ से उनकोई उनके लिए जुरुमाना भुगतना पड़ जरू सकता है, हम यह कह के रहा है, क्योंकि हम सुरुताओं को पहले ही जानकारी दे चुकि है, हमको तो अपनों ने भुमिपुत्र बनाया, गईरों में कहां दम था, जहां हम घर बनाया, वहां जगा कम था, और आखिरकार बलिबास को दोड़ कर आना ही पड़ा, लेकिन निच्ची तरुपते देखा जाए, तो दस किलोमेटर प्रति घंटे के रफ्तार से दोड़ कर आए, जरूर और बीच, माइनेश के लिए, और बीचो बीच, और यहां तोड़ी सी मिस्पिलिंग होती हुई, और उनका पाइदा यहां मिलता हुआ, एक रन के लिए और इसी एक रन के सा स्कोर दीरे से बढ़ता हुआ, नव रन बने हैं, पहली वार प्रकति पर चलती हुई, अमर के अगली गेन, और यहां तो निच्ची तरुपते, रवीश, रवील, अलाकि निच्ची तरुपते, ओ माई गौड, और जिस तरीके से यहां, अलाकि क्रिकेट के हितियास में अगर देखा जाए, अगर गेन तो आपने गलत दिशामें पेका गया हो, तो निच्ची तरुपते, पिल्डर जिस तरीके से अपने आपको दिखाता है कि हमारे वाजू हां थोड़ी सी दिक्कत, औ और इस बीच रिवार्ट सिफ खेलने के कोशिश मोहिनिश द्वारा, लेकिन गेन और बलने में संबर्ग नहीं, और निच्ची तरुपते, उनके समर्थों को में थोड़ी सी निराशा दिखती हुई, लेकिन फिलाल अमर फिर एक बार तयार अगरे गेन मोहिनिश के लिए, और इस बीच अपने आपको बुरी तरह से अलक शॉट केलने के कोशिश उनकी जरूर रही ही, लेकिन उनके चेहरे पर यहां कॉलके ट्रेड़ टाज दिखती हुई, अलाकि निच्ची तरुपते वो शॉट केलना चाह रहे थे, लेकिन जिस तरीके से अनुभव हो यहां ग ग्यारा रन बनी है, टी 25 के सोजने से, और इस बीच, दूसरी वाल लेकर आई है, उद्धव आई है, लेकिन और यहां उंपायर के निरुड़े से नाकुष चरूर लग रही है, लेकिन वाइड का इशारा उंपायर का, टपा पड़ने के बाद थोड़ी सी बाहर जाती हुई, लेकिन उद्धव के चैने पार थोड़ी सी और इस बीच, इस अतिरिक टरंद के साथ स्कोर बढ़ता हुआ, दस रून बने है, अम आपके ज़ग ग्यारा रून बने है, अम बारा रून बने है, और इस बीच अच्छी गेन, इस बार लाइन और लैंध के साथ गेनवाजी होती हुई, और इस बीच पिर एक बार दिशा बढ़ के वैड का इशारा अंपायर का और निचे दुरुप से किस तरी गती उनके पास जरूर है लेकिन फिलाल थोड़ी सी दिखत मैसुस होती हुई इस बीच अग्री गेंग और इस बीच बहुत अच्छी गेंग मोहिनेश आला कि प्रारंबिक बल्लेबाद के रुप में मैधान में उत्रे थे और निचे तरफ से दिखत में मैसुस कर जरूर रहे है उद्दव के अग्ली गेंग मोहिनेश के लिए और शायद इगल अपना शिकार ढूंड जरूर रहे है लेकिन आला कि उद्दव के लिए और इस बीच और काफी और थोड़ी सी गलती होती हुई आला कि नेचे तरफ से बल्ले का बाहरी किनारा लेती हुई गेंग स्लिप में जो किलाड़ी मौझूद था उन्होंने कोशिश आला कि जरूर किती लेकिन एक रन अपने टीम के लिए बचा नहीं पाए और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 14 रन बने है और इस बार तो जोरदार शोट खेला जरूर गया है जिस तरीके से अच्छी फिल्लिंग यहां सोच समझ कर उन्होंने जिस तरीके से इस बार जल्दबादी नहीं दिखाई है और इस बीच हैलेकपटर शोट कहलने की कोशिश लेकिन गेन और बले में जिस तरीके से अत्मिश्वास बार शोट नहीं था लेकिन तब तक एक रन लेने का मौका अच्छी गेन बाजी उद्दा उद्वारा और जिस तरीके से बले बाज़ा को पुरी तरह से बान के रखा गया है एक एक रन आपके लिए जीत नहीं हार का अंतर सिर्फ कम कर सकती है पिल्दिंग में थोड़ा सा परिवर्तन करने की सोच उद्दा उद्वारा और इस बार बड़ा शोट की तलाश लेकिन और इसके साथ पहला विकेट गमा चुकी है कार्थिक के रूप में प्रारभिक बल्लिबाज की रूप में कार्थिक मैधान में उत्रे जरूर गई थी और निचित रूप से बड़े शोट की तलाश उनको जरूर थी एक मनोवे इगनिक भाउ हाला की दीक जरूर रहा था जिस तरीके से गेनबाज ने गेनबाजी कि और मनोवे इगनिक दभाउ बल्लिबाज पर पड़ता है इस तरीके से मंजिल काफी दूर जरूर है लेकिन आदर्ष स्पोट्स क्लप केप्टन माप के जगा आगा स्पोर्ट्स क्लब केप्टन यह हट टॉस के लिए आएगा आगा स्पाइटर्स केप्टन और जिस तरीके से यहां बल्लिबाजी होती हुई मन्जिल काफी दूर जरूर है लेकिन दो ओवर समापत होने के बाद 16 रन बना चुके है और तिसरी वार लेकर आए है विनेश इस गेनबास को अगर आप रन बनाएंगे तो निच्ची तरुप से आप उस रनों का पीछा कर जरू सकते है और नए बल्लिबाज आई है गडविन यह जोड़ी और इस बीच जमीन की सारी खेला है सिर्प एक रन के लिए गडविन ने और निच्ची तरफ से जिस तरीके से बल्लिबाजी के लिए जानी जाते हैं मोहिनिश और गडविन यह जोड़ी इस मुकाबले के लिए उमीदे बरकरार होती हुई लेकिन इतियास के घेरे में क्या चुपा है क्या ना बहुत कटिन और मोहिनिश के बल्ले से निकलता हुआ डाबर चवन प्राज चक्का रुके ना तो जुके ना तो अंदरुनी शक्ती है तिरे पास और इस चक्के की साहता चे स्कोर बढ़ता हुआ 23 रन बने है एक खिलाड़ी आउट होने के बाद और इस बीज काफी तेज गेन लेकिन गेन और बल्ले में संपर्क नहीं और विनेश भी जानती है जिस तरीके से बल्ले बाजी के लिए बल्ले बाज खेलने की कोशिश अला की जरूर करेंगे लेकिन जिस तरीके से उनके पास अनुभाव यहां दिखता हुआ और इस बार ब्लॉक होल में डाली जरूल गई थी लेकिन सिर्फ एक रन के लिए और इस एक रन के साथ स्कूर बढ़तावाँ ट्वेंटी पोर रन बने है एक खेलाडी आउट होने के बाद और इस बीज जोरदार अपील लेकिन मना वाइगनिक दबाव डालने की कोशिश अंपायर पार हाला कि निची तरुप से जानते हैं गौडवीन का केट कितना महत पूर्ण और उनके पल्सरों जोरदार अपील हाला कि की जरूर गई थी फिनेश के अगली गेन और फिर एक बार बहुत अच्छी गेन और इस तरीके से तीन ओवर समापत होने के बाद 24 रन बने हैं अभी भी ये मुकाबला जितने के लिए अंतिम बारा गेंदो में 40 रनों की अवशक किता कि अवशक बार बहुत अच्छी कि अवशक का गवावजबला जितन फिर इना के अवशस्ताओंष झारूंच के अवशक के लिए झाला जेए झाला कि अवशक कि अवशक बार्णाश कि ये खा गे दोड़ित आना का पूलूंग पेला शोट खेला जरूर लेकिन वे शोट आपके लिए थोड़ा सम मुश्किल में डालता हुआ और इस तरीके से दूसरा विकेट गवा चुके है मोहिनिच के रूप में मोहिन अविका झालते थाइ psychology है पेला झाल 두क सिर्वर डालता है डत CCPश्या सम मुश्क के रूपप nellaव में ये रे धिस दोप खेला है सबस्दाटOS आपक के सृपप हा there गडविन के लिए और गडविन के बल्ले से निकलता हुआ ये मोहत बड़ा शॉट उसी शॉट की तलाज यहां थी और वही शॉट उनके बल्ले से देखने के जरूर मिल रहा है अभी भी मंजिल काफी दूर जरूर है लेकिन 34 रनों की अवश्चक गिता अंतिम दस गेंदों में गडविन के लिए और गडविन के बल्ले से निकलता हुआ ये रीप्ले चो चका आँ निची तुर से बनों एक दवाव यहां गेंद बास पर पड़ता हुआ अभी भी खत्रा टाला नहीं अंतिम नव गेंदों में 28 रनों की अवश्चक गिता लेकिन इस बार दिशा बटके और वाइड का इशारा अंपायर का और दिच्ची तुरूप से एक मने मैस पहले ही स्रोताओं को जानकारी दे चुका है मनों एक दवाव यहां गेंपात पर पड़ता हुआ अभी भी खत्रा टाला नहीं अंतिम नव गेंदों में 27 रनों की अवश्चक गिता लेकिन फीर एक बार दिशा बटके गिफ्ट के रूप में यहां रन बहाल कर रही है और शायद मंत्र ना उनको दी जरूर गई है लेकिन अभी तक रुमांच यहां इस मुकाबले में बढ़ता वा गडवीं जब तक क्रिज्च पर कड़े रहेंगे और इस बार अच्छी गेन और किसी ने खाना अगर खाया ना हो तो आप आकर यहां खाना खा सकती है हेलो और हम आपको जानकरी देंगे इस गेन के बाद और इस बीच गडवीन के बल्ले से निकलता हुआ शॉट लेकिन एक रन के लिए अलाकि हम कहना चाहेंगे किसी ने खाना ना खाया हो तो आप आकर खाना खा सकती है और समय पर आदमे को पानी ना दिया हो और बाद में अमरुत पिला के क्या फाइदा लेकिन फिलाल मुकाबला यहां चलता हुआ रोमांच यहां और बड़ जरूरा है लेकिन फिलाल संगर्श क्रिकेट के दुनिया में इस मुकाबले में धिक जरूरा है हवा अलकी आज जरूर रहे है प्रमीन की इंटरने मेमरी से से हवा की बात की जड़ तक्रिवन 15 किलोमेटर प्रति गंटे के रफ्सार से आती हुए हवा किलाने को और सुरूताओं को आनन देती हुई अगली के इन साचिन के लिए और साचिन को गिफ्ट के रूप ने गेंडाली और नूबल का इशारा यहां आज अरूर जुका है और इस साथ रनों के साथ स्कूर बढ़ता हुआ लेकिन इस बार तो मौका तो नहीं था और इसके साथ रनाट हो चिकी है साचिन लेकिन आज़िए अरूर जुका तो अन्यॐं तो जुका हुआ और गॉडविन के लिहां क्रिकेट वीर बनने का मौका और अंतिम और निकर आई है शॉट आफ लेंड गेन और उनका खाम्याजा यहां भुगतना पड़ा छे रन के लिए झाल यहां जो वो और व्लीज ठाल मिध्यापग कि होलिए। सिर्फ छे रनों के अवाश्चा के था अब तो निच्ची तरफ से हम पहले ही जीक्र कर चुके है क्रिकेटी वीर बनने का मौका और ये मौका गौडविन भूलेंगे नहीं और गौडविन यहाँ ही हीरो बनता हुआ और लगातार तीन चक्के गौडविन के बल्ले से देखने के जरूर मिले और चेरे पर कॉल के अड़ूरा दिखती हुई आप कहीं मज जाएंगे हम लाउटिंग एक चोटी से पानी ब्रेक के बार कर दो जाएंगे हम जाएंगे हम झाएंगे हम उड़ा रहा हुआ है झाल झाल झाल